प्रत्येक वर्ष व्यक्ति कई तरह के सपने संजोता है, आशाएं बांधता है, तो वहीं कुछ कार्यों के लिए कृत संकल्पित भी होता है कि ये कार्य तो पूर्ण करके ही इस वर्ष दम लूंगा। आप नौकरी पेशा जीवन को छोड़कर व्यापार की ओर जाना चाहते हैं, व्यापार में बहुत अधिक प्रयास कर लिए, फिर से नौकरी की ओर जाना चाहते हैं। संतान पक्ष के विवाह को लेकर चिंता थी, तो वहीं व्यापार में कुछ कर्ज चल रहे थे, क्या उससे हमारे द्वारा लिए गए स्टेप कुछ उभार पाएंगे? स्वास्थ्य जो कि काफी हद तक परेशान करता रहा है, व्यापार ठीक चला, नौकरी भी अच्छी चली, किंतु स्वास्थ्य ने और कहीं न कहीं गृहस्थ जीवन ने मानसिक खुशियों को हासिल नहीं होने दिया। विदेश संबंधी कार्य अटके हुए रहे, तो क्या वो पूर्ण हो पाएंगे? ये सब कुछ व्यक्ति एक वर्ष के संध्या अंतराल में खड़ा रहकर सोचता है, जहां नया वर्ष शुरुआत की ओर हो। वर्ष 2020 अपने अनुभवों के साथ में विदा ले रहा है, तो वहीं 2021 एक नए सवेरे के साथ में सामने होगा। हम यहाँ जो चार्टिंग आपको दिखा रहे हैं ये 1 जनवरी 2021 की है और इसी के आधार पर जो फलाफल आगे आएंगे, जो कि आप देखेंगे देवगुरु बृहस्पति, शनिदेव, राहु और केतु जैसे स्थायित्व प्राप्त ग्रह, लंबे समय से परिवर्तनशीलता की ओर जाने वाले ग्रहों का प्रभाव क्या रहेगा। सूर्यदेव जो निरंतर संक्रांति क्रम को परिवर्तित करते चले जाते हैं, उनका प्रभाव हमको किस तरह से जानना होगा। तो वही मंगल जो शुरुआती समय में ही स्वराशि स्थान में है, जनवरी और फरवरी के महीने में उनका समग्र प्रभाव क्या सामने आएगा, ये सारी ही चर्चाएं हम करते हैं। आप ये देखेंगे कि चंद्रमा इस बार जो इस वर्ष की शुरुआत में है, यहाँ राशि स्थान में ही रहेंगे। शुक्र भी वृश्चिक से अपनी शुरुआत करेंगे इस वर्ष की, यानी कि वृश्चिक राशि में रहेंगे। केतु और राहु बाय डिफॉल्ट अप्रोच में है, वृषभ और वृश्चिक में, तो वहीं पर सूर्य बुध का बुधादित्य इस वर्ष की शुरुआत में रहने वाला होगा। इसके बाद भी ग्रह लगातार परिवर्तनशीलता की ओर रहेंगे। सप्तम भाव गृहस्थ जीवन के ऊपर, व्यापारिक जीवन के ऊपर और ओवरऑल कॉन्फिडेंस के ऊपर दोनों ही ऐसे ग्रहों का प्रभाव है जिनकी चाल धीमी है। आप देखें कि देवगुरु बृहस्पति नीचस्थ स्थितियों में भले ही है, किंतु कर्क राशि के जातकों के लिए, चंद्रमा प्रधान राशि के जातकों के लिए यहाँ सातवीं दृष्टि से उच्च राशि स्थान को देखने वाले होंगे। शनिदेव की स्थितियां भी जो चतुर्थ भाव है, जो इनका उच्च राशि स्थान है, वहां पर अपने दृष्टि निक्षेपण को रखेंगे। ये दोनों ही ग्रह जो कि एक स्वराशि स्थान में विराजमान है, एक नीचस्थ स्थितियों में है, जब अपने उच्चत्व प्राप्त राशि स्थान को देख रहे होंगे तो वहां काफी हद तक परिवर्तन की संभावनाएं हमारे सम्मुख रहने वाली होगी। इस बात को स्मृतियों में रखना होगा। तो वहीं आप देखिए कि जो मंगल हैं वो उत्तरोत्तर बलि केंद्र में इस वर्ष की शुरुआत कर रहे हैं। जनवरी और फरवरी के महीने में जो ये मंगल के द्वारा रोचक योग की स्थितियां बनेगी, ये भी अति महत्वपूर्ण है।
हम शुरुआत करते हैं ओवरऑल पोजीशंस के साथ में आपका व्यक्तित्व और आत्मविश्वास क्या कह रहा है। देखिए, जो लंबे समय से आप भावुकता के साथ में निर्णय ले रहे थे और कहीं पर भी सफलता के साथ में जाना हुआ, वहीं कुछ लोगों ने हमको रोका, एक अलग फ्लो के साथ में लेकर चले और हमने अपनी पूरी ही ऊर्जा को व्यय करके रख दिया। सेल्फ मोटिवेशन की कमी रहती है कई बार कर्क राशि के जातकों में। देव गुरु बृहस्पति जब भी अपने उच्च राशि स्थान को देख रहे हो तो ये सर्वप्रथम आपको अनुभवों के साथ में फायदा देते हैं। दूसरे आधार के ऊपर जब इनका दृष्टि निक्षेपण पराक्रम भाव के ऊपर भी हो तो आप जॉब में हैं और कहां खुद को एक्सप्लोर करके रखना है, कहां शांत चित्त रहना है, कहां अपने लाभ के लिए हमको कोई गणना को आगे बढ़ाना है, कहां रुकना है, ये सारी ही सोच और समझ देव गुरु बृहस्पति देने वाले हो जाते हैं। इसी वजह से नौकरी पेशा जीवन में किसी परिवर्तन की ओर आप जाना चाहेंगे, देवगुरु बृहस्पति का सपोर्ट वहां पर भी बना रहेगा। व्यापारिक जीवन के अंदर स्थायी रहकर कोई निर्णय लेना है, देखिए एक तो त्वरित गति का फायदा है, एक लॉन्गर टर्म की अप्रोच में बेनिफिट है। देवगुरु बृहस्पति यहां आपको लॉन्गर टर्म की अप्रोच में बड़े बेनिफिट की ओर लेकर जाने वाले हो जाते हैं। ये एक स्पष्ट दृष्टिगोचर स्तर नजर आता है। तो यहां जो सोच में स्थायित्व है उसको व्यापार में ढालने का प्रयास कीजिएगा। अपने संकल्पों में आप कर्ज मुक्ति के सावधान निरंतर तौर के ऊपर अपने मन में बसाते चले जाएं। इसके पीछे प्रमुख तौर के ऊपर वजह यह है कि जो भी ऋण संबंधी गतिविधियां बनी हुई थी, यहां षष्ठेश सप्तम भाव में 5 अप्रैल तक शुरुआत में रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति की मैं बात कर रहा हूं, और उसके बाद अतिचारी होकर षष्ठेश अष्टम भाव में भी चले जाएंगे। यही वजह है कि जो 5 अप्रैल से 14 सितंबर तक का समय है, ये निरंतर तौर के ऊपर आपको प्रोग्रेस देगा और आप ऐसी ऋण संबंधी गतिविधियों से मुक्ति के मार्ग भी प्रशस्त करते चले जाएंगे। तो यह है ओवरऑल कॉन्फिडेंस की पोजीशन। जो बारंबार आप लोगों की बातों में आकर अभी तक रिश्ते बिगाड़ रहे थे, वर्ष 2020 में बारंबार ऐसा हुआ, ये जो 2021 का वर्ष आएगा यहां से आप थोड़ा सा संबल प्राप्त करेंगे, लोगों की बातों में आकर डिस्टर्ब होने वाले नहीं होंगे। तो वहीं मैं धन भाव की यदि चर्चा करता हूं, ये अति महत्वपूर्ण स्थिति है। आप देखिएगा कि जो शुरुआती स्तर के ऊपर ही 15 दिनों के लिए जो सूर्यदेव की स्थितियां धनु राशि के भीतर रहने वाली होगी, ये आपको सबसे पहले ये बताएगी कि जहां जहां फाइनेंशियल गेन हो रहे हैं, हमको अपनी बर्डन कम करने की ओर जाना है। बिजनेस का एक्सपांशन बाद में कर लेंगे, किंतु एक बार शुरुआत में हम खुद के लिए कुछ बोझ कम करते हैं। ये प्रवृत्तियां यहां आपके सम्मुख रहेगी। कुटुंबी जन जो इस वजह से रिश्ते बिगाड़ रहे थे कि हम प्रॉपर बेस के ऊपर फाइनेंसेस में नहीं चल पा रहे हैं, यही समय आपको वहां पर सार्थक उपलब्धि देने वाला होगा।
विदेश संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, तो आप देखिएगा शुरुआत में ही जो द्वितीयेश हैं वो षष्ठ भाव में रहेंगे। बुध और सूर्य दोनों ही शुरुआती स्तर के ऊपर द्वादश को देखने वाले होंगे। तो इसी वजह से आपके लिए विदेश संबंधी गतिविधियों में भी जो एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज होते हैं या फिर जो टेक्नोलॉजी के साथ में जुड़े हुए कामकाज होते हैं, जहां मंगल और शनिदेव का प्रभाव बहुत अधिक रहता है, वहां पर भी सफलता के आयाम सामने नजर आएंगे। उसके बाद जो जनवरी और फरवरी के महीने का अंतराल है, यानी कि 14-15 जनवरी से जो 12 फरवरी तक का अंतराल है, यहां आपके लिए ओवरऑल कॉन्फिडेंस बिजनेस के अंदर बढ़ता चला जाएगा। दो तारा ग्रह इस समय अस्तगत जरूर होंगे, किंतु आपके लिए जो विश्वास की स्थितियां हैं वो एक नए आधार के ऊपर चलने वाली रहेगी। धनागमन इस वर्ष बहुत बेहतर तरीके से है। वजह यह है कि 5 अप्रैल से लेकर 14 सितंबर और उसके बाद में 20 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर 2021 तक के समय की मैं बात करूं, देव गुरु बृहस्पति का प्रभाव यहां शनिदेव की मूल त्रिकोण से द्वितीय भाव के ऊपर रहने वाला होगा। जो जो कार्य में आप अपने हस्तक्षेप को बढ़ाएंगे वहीं पर फाइनेंशियल गेन होते चले जाएंगे। रुकावट और बाधा नहीं है। किसी भी प्रोजेक्ट की हिस्सेदारी में आप जाना चाहते हैं, ये टाइम आपके लिए सपोर्टिव रहने वाला होगा। जब भी रुपया और पैसा प्राप्त हो, व्यक्ति मानसिक सुख की ओर जा पा रहा है या नहीं, देवगुरु बृहस्पति की जो ये नौवीं दृष्टि होगी आपके लिए मानसिक सुख को भी बढ़ाने वाली होगी। अब आप एजुकेशन को रिलेट करते हुए फील्ड में हैं, आप सर्विस इंडस्ट्री को रिलेट करते हुए फील्ड स्पेसिफिक के अंदर हैं, या आप कोई ऐसे कामकाज के अंदर हैं जो इंटीरियर डिजाइनिंग संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में चलने वाला होता है, वहां पर शुक्र का प्रभाव भी रहता है। तो इसी वजह से आप देखिए कि जो इस पूरे ही वर्ष के जो पॉसिबल अप्रोच है उसमें शनिदेव का प्रभाव है वो अपने उच्च राशि स्थान यानी शुक्र के राशि स्थान के ऊपर रहेगा, तो आपके लिए ऐसे अटमोस्ट बेनिफिट सामने निकल कर आने वाले होंगे, इसमें कहीं भी कोई दो राय नहीं है। तो इसी वजह से ऐसे कार्यों में आप बढ़ते चले जाइएगा, फाइनेंशियल गेन भी एक अच्छे अप्रोच में बने रहेंगे। कुटुंबीजनों के साथ में वाद और विवाद कुछ बातचीत के बाद में हल होंगे। अब यहीं से मैं वाणी संबंधित कार्यों की बात करता हूं, तो जो आपने अभी तक एक सफलता मार्केटिंग संबंधी क्षेत्र के अंदर, पब्लिक रिलेशन संबंधी क्षेत्र में प्राप्त नहीं की है, 5 अप्रैल से लेकर 14 सितंबर 2021 तक का समय आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। ऐसे सारे ही कार्यों में सफलता की पूरी पूरी उम्मीद आपके लिए यहां पर बनी रहेगी, इसमें कोई भी नेगेटिव अप्रोच नहीं है। तो वहीं तृतीय भाव, ये एक महत्वपूर्ण स्थिति है। आप देखिएगा कि देवगुरु बृहस्पति नौवीं दृष्टि से यहां तृतीय भाव को देखने वाले होंगे, तो इसी वजह से फाइनेंस को रिलेट करते हुए फील्ड में आपको चेंजेस चाह रहे थे और आप एक तरह से उदाहरण से समझें कि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और इसके साथ में ही अब आप अपनी स्वयं की प्रैक्टिस की ओर जाना चाहते हैं जॉब को छोड़कर, तो जो बुध के राशि स्थान के ऊपर देवगुरु बृहस्पति का दृष्टि निक्षेपण है ये वहां आपको बढ़ोतरी दे सकता है। महत्वाकांक्षाएं जब मन के भीतर इतनी हावी हो जाती है कि हमको निर्णय लेना ही है, तो वहां एक पॉजिटिविटी निकल कर आती है। ये पॉजिटिविटी आपके लिए रहेगी। भाइयों के साथ संबंधों में शुरुआती तीन महीने अति महत्वपूर्ण है। किसी व्यापार में उनको जोड़ना चाहते हैं, उनको सहयोग की आवश्यकता है, वो बोल नहीं पा रहे हैं, तो आप वहां पर एक मौन हामी देते हैं और उनको साथ में जोड़ लेते हैं। गृहस्थ जीवन भले ही चिंतित हैं कि हम क्यों जोड़ रहे हैं, आप यहां अपने मन की सुनकर कोई भी कार्य करते हैं तो व्यापार में बढ़ोतरी और पारिवारिक सुख समृद्धि को बढ़ाने वाले होंगे। दोस्तों का सहयोग इस पूरे ही वर्ष आपके लिए बहुत अच्छे से बना रहेगा। हालांकि प्रमोशन संबंधी जो स्थितियां होती है वो एग्जिस्टिंग से नए की ओर भी जा सकती है, ये भी प्रभाव क्षेत्र स्पष्ट तौर के ऊपर यहां पर गतिमान है। तो वहीं चतुर्थ भाव, ये एक आधार है भूमि संबंधित स्थितियों का। शनिदेव दसवीं दृष्टि से जब यहां चतुर्थ भाव को देखने वाले होंगे, पुरानी भूमि संबंधित जो भी वाद और विवाद जीवन के भीतर थे वहां सॉल्यूशन आ पाएंगे। जब देव गुरु बृहस्पति कुंभस्थ प्रवेश करेंगे अतिचारी होकर, तो आप अपने लिए किसी फ्लैट की पोजीशन आदि लेना चाहते हैं। लंबे समय से सपना था किंतु जॉब में स्थायित्व होने की वजह से या जॉब में एक तरह से सैचुरेशन आ जाने की वजह से, यानी चेंजेस नहीं आ पा रहे, स्थायित्व का अर्थ यह है, और हम इंक्रीमेंटल ग्रोथ की ओर जॉब में नहीं जा पा रहे हैं, कैसे रिस्क लें किसी ऐसी भूमि की, वहां देवगुरु बृहस्पति आपको अच्छा खासा सपोर्ट दे सकते हैं। वर्ष 2021 जनवरी से सितंबर के मध्य ऐसे कोई भी रिस्क लेने की ओर आपको बढ़ा सकता है और वहीं से जीवन सुखद स्तर के मायने तलाश करता चला जाएगा। यह भी एक आधार। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में वृद्धि, बैंकिंग संबंधी कार्य जहां देवगुरु बृहस्पति और बुध का एक तरह से संचरण आधार रहता है, वहां पर भी आपके लिए गेनफुल अप्रोच रहेगी। माता स्थान के साथ में जुड़ाव बढ़ेगा, तो वहीं आप कोई ऐसी ट्रांसफर आदि चाह रहे थे जो अपने घर के आसपास हो, बुजुर्ग जनों का ख्याल रखा जा सके, उनकी आशीष प्राप्त की जा सके, भले ही थोड़े से कॉम्प्रोमाइजेज हों। आप एक तारीख नोट कीजिए, 5 अप्रैल से लेकर 23 जून तक के समय अंतराल में ऐसे प्रयास यदि आप करते हैं तो बेहतरी सामने रहेगी। वहीं पंचम भाव, यहाँ केतु का प्रभाव है। केतु तीव्रगामी स्तर के ऊपर चेंजेस को लेकर आते हैं। आप अभी एजुकेशन के अंदर हैं, पंचम से सबसे पहले मैं शिक्षा की चर्चा कर रहा हूं, और आपको लग रहा है कि मैं अपनी शिक्षा में इस और सफल नहीं हो पाऊंगा, दो वर्ष कॉलेज के अंदर कंप्लीट कर लिए और फिर आप एकदम इंस्टेंट बेस के डिसीजन की ओर चले जाते हैं। केतु ऐसी एब्रप्ट अप्रोच को देने वाले होते हैं, उससे आपको बचना होगा, सावधान रहिएगा उस स्थिति से। तो वहीं पर आकस्मिक लाभ जो कई बार सामने नजर आते हैं किंतु होते नहीं हैं, उसके साथ में भ्रम होते हैं, ऐसे भ्रम से आपको संभल कर चलने की इस वर्ष आवश्यकता है। वहीं जो भी महिलाएं फैमिली वे की ओर है, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि यात्राएं आप टालें और प्रॉपर बेस के ऊपर जो अपने लिए खान-पान की स्थितियों को समझना होता है, प्रोफेशनल लाइफ में आप हैं तो वहां पर हम कैसे अवकाश प्राप्त कर सकते हैं, किस तरह से खुद का ख्याल रख सकते हैं, दो जीव जो एक साथ चल रहे हैं कैसे उनकी केयर की जा सकती है, ये आप इस वजह से ज्यादा ध्यान रखिएगा क्योंकि केतु का प्रभाव पंचम भाव के ऊपर यहां स्पष्ट तौर पर नजर आता है। आकस्मिक धन लाभ यहां सहयोग देने वाला होगा। पंचम के केतु किंतु सर्वांगीण लाभ के भाव में राहु पुण्य फलों का उदय करने वाले हैं और वो भी शुक्र के राशि स्थान में, जो कि इंट्यूशन की पावर देते हैं। तो इसी वजह से ऐसे क्षेत्रों के अंदर इंस्टेंट फाइनेंशियल गेन रहेंगे। जो भी निर्णय आप लेते हैं वो हक में आते चले जाएंगे। संतान पक्ष के साथ में ये वर्ष छोटे-छोटे वाद और विवाद को लेकर आएगा, किंतु अंततोगत्वा आपके द्वारा दिया गया सहयोग उनके जीवन में श्रेणीबद्ध तरीके से एक विकास क्रम को भी सामने रखेगा। वहीं सिक्स्थ हाउस ये एक अति महत्वपूर्ण आधार है। देखिए, जो स्वास्थ्य कई बार व्यक्ति को चिंता के भीतर डालता है और जो स्वास्थ्य कई बार व्यक्ति को और ज्यादा भागने और दौड़ने की ऊर्जा देता है, षष्ठेश सप्तम भाव में है। आप अपने गृहस्थ के स्वास्थ्य का, पत्नी या फिर पति पक्ष के स्वास्थ्य का ज्यादा ख्याल रखें। स्वयं की मैं चर्चा करूं तो डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स हल्के फुल्के तौर के ऊपर आपको सताने वाली हो सकती है। आंतों से जनित किसी भी विकार के साथ में या नसों से जनित किसी भी विकार के साथ में आपकी परेशानियां रही है तो वहां सावधान रहना होगा। अब मैं एकादश भाव की चर्चा यहां इसलिए करने लगा षष्ठ के साथ में कि षष्ठात षष्ठ की स्थितियां यहां एकादश के साथ में जुड़ी हुई है, तो ऐसे रोगों के ऊपर नियंत्रण रखना है। शत्रु इस वर्ष हावी नहीं हो पाएंगे या आपके लिए किसी भी तरीके का षड्यंत्र रच रहे थे तो वो वैसे ही साइडलाइन होते हुए नजर आ रहे हैं। ये एक अच्छी स्थिति है। ऋण संबंधी स्थितियों में जैसा मैंने आपको बारंबार कहा है कि सबसे पहले फाइनेंशियल गेन होते ही आप अपने ऋण को कम करने की ओर जाएं, क्योंकि शुरुआती तीन महीने उसके लिए अत्यधिक सहयोगी बने हुए हैं। व्यापारिक जीवन में हमको कोई भी प्राप्ति होती है, सर्वप्रथम हम ऐसे ऋण से मुक्त होने का प्रयास करें और सफलता भी आप अर्जित करते चले जाएंगे। सप्तम भाव में देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव का समग्र प्रभाव यहां सामने है। इसी वजह से कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में, रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में, लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्टेशन संबंधी कार्य विशेष क्षेत्र, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के साथ में जुड़ा हुआ कामकाज, जहां लंबे समय से आपकी गति रुकी हुई थी और आप एक ही जगह प्रयास कर रहे थे, अब लगता है कि एक से दो माध्यम हमारे लिए विकसित होने चाहिए।
ये समय उसी माध्यम के विकास क्रम को आपके सामने रखने वाला होगा। आप स्टेप लीजिए, सफलता साथ में आपके लिए खड़ी होगी। ये एक बात, व्यापारिक साझेदारियों में 20 नवंबर से पहले जो आप दिक्कतें देख रहे थे वो भी सॉर्ट आउट होने की ओर जा सकती है। तो वहीं पर शनिदेव जो वैवाहिक जीवन में विलंब की स्थितियां निर्मित कर रहे थे, देव गुरु बृहस्पति के आते ही आपके लिए गृहस्थ सुख की यहां संभावनाएं नजर आ रही है। तो इसी वजह से 1 से 5 अप्रैल 2021 तक का समय ऐसे रिश्तों के लिए महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। देखिए, जो एग्जीक्यूशन का फ्रेम अलग है और जो शुरुआती चर्चाएं होती है वो बिल्कुल अलग है। ये चर्चाएं पूर्ण विराम की ओर पहुंच सकती है और सुखद आधार देने वाली हो सकती है। ये एक प्रमुख तत्व यहां नजर आता है। गृहस्थ जीवन में सामंजस्य यहां पर बना रहेगा। एक दूसरे को समझना और समझाना बहुत अच्छे से आपके लिए एक श्रेणीबद्ध क्रम का विकास है। तो वहीं अष्टम भाव की मैं यदि चर्चा करूं तो अष्टमेश स्वयं से द्वादश होकर यहां सप्तम भाव में रहेंगे और पूरे ही वर्ष इनकी गति ये रहेगी। शनिदेव कुछ समय के लिए वक्रगत स्थितियों के भीतर भी आएंगे, मई के बाद का वो समय अंतराल रहेगा। उसके पहले की यदि चर्चा करता हूं तो आपने जिस भी क्षेत्र विशेष में नई खोजबीन की है वहां सफलता के आधार रहेंगे। विदेश संबंधी गतिविधियों में आपको कोई नई शुरुआत करने की ओर जाना है, स्वदेश से ही आप उस कामकाज को चलाना चाहते हैं, वहां पर भी आपके लिए बेहद अच्छे आधार सामने रहने वाले हैं। एक निवेदन और भी है कि आप किसी भी हुनर के साथ में अपने व्यापारिक जीवन की या आजीविका की शुरुआत करना चाहते हैं, इस समय धीरे धीरे आगे बढ़ेगा, इंस्टेंट बेस के रिजल्ट नहीं मिलने वाले। इसी वजह से अपने हुनर के ऊपर विश्वास करें और प्रत्येक दिन एक छोटा कदम बढ़ाते चले जाएं तो अंततोगत्वा इन 365 दिनों के विकास क्रम में आपको सफलता सामने खड़ी हुई नजर आएगी और वहां से फिर आप रुकने वाले नहीं हैं। नवम भाव, यहां देखिए कि जो देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां हैं वो भले ही सप्तम में और अष्टम में इस पूरे ही वर्ष गतिमान रहेंगी, किंतु प्रथम दृष्टिगोचर स्तर के ऊपर शनिदेव की तीसरी दृष्टि यहां भाग्य भाव के ऊपर रहने वाली है। भाग्य इतना आसानी से कुछ भी नहीं देगा आपको। इस पूरे ही वर्ष संघर्ष के बाद में भाग्य आपको सहयोग करने वाला होगा। आध्यात्मिक चिंतन अधिक विकसित रहने वाला है, तो वहीं अनुभव प्रत्येक क्षेत्र के अंदर आपकी हिस्सेदारी को बढ़ा रहे हैं। यहाँ व्यापार में जो निर्णय लेने हैं, भले ही भाग्य का सहयोग नहीं हो, अपने अनुभव के साथ में आप काफी हद तक परेशानियों को सॉर्ट आउट करते चले जाएंगे। और किसी और स्थान के साथ में आपको कामकाज की शुरुआत करनी है, उसके आधार पर भी इस समय को आपके लिए बेहतर कहा जाएगा। हायर एजुकेशन के अंदर टेक्निकल मोड के ऊपर चलते हुए आप अधिक सफलता को प्राप्त करने वाले होंगे।
तो वहीं दशम भाव देखिए, शुरुआत में ही रोचक की स्थितियां रहेगी। इसी वजह से जो जनवरी और फरवरी का महीना है, अगर इसकी मैं कर्म के साथ में बात करता हूं तो पूर्णकालिक तौर के ऊपर आप एक अलग ऊर्जा के साथ में इस वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं और यही ऊर्जा का माध्यम आपको कहीं पर भी रोकेगा नहीं, थकाएगा नहीं। और इसके साथ में ही जो निर्णय आपने टेक्निकल फील्ड में ले लिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ में आप हैं, व्यापारिक जीवन भी तकनीक के साथ में चल रहा है, मंगल का पूरा पूरा सहयोग, भूमि संबंधित कार्यों में भी पूरे ही वर्ष सहयोग की बहुत अच्छी स्थितियां आपके लिए निर्मित रहने वाली है। इच्छा शक्ति का अभाव नहीं है और जो ऊर्जा होती है वो पूरे ही वर्ष एक तरीके से अक्षुण्ण चलने वाली होगी। जहां आपने अपनी क्षमताओं के अनुरूप कमिटमेंट कर दिया, पंचमेश की स्थितियां शुरुआती स्तर पर दशम भाव में और उसके बाद एकादश भाव में आपको बहुत अच्छे से सपोर्ट करते चले जाएगी। भले ही आगे जाकर अंगारक दोष बनेगा, उसका इतना प्रभाव आपके लिए विचलित करने वाला नहीं होगा। वहीं पिता के साथ कामकाज में है तो आप एक धैर्य की स्थिति को अपनाकर जरूर चलिएगा। पूरे ही वर्ष ये निवेदन मेरा आपसे रहेगा। एकादश भाव में राहु पुण्य फलों का उदय कर रहे हैं। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में जहां कैलकुलेशन प्लस एजम्पशन दोनों ही साथ में रहने चाहिए और वहां इंट्यूशन अगर मिश्रित हो जाए तो व्यक्ति सफलता की ओर जा पाता है। राहु जो अंतर चेतनाओं को प्रभावित करते हैं, सबकॉन्शियस में जो कैलकुलेशन एक एसेंस के रूप में आपको डिसीजन में मदद करती है, वहीं से आपके लिए सारा ही फ्रेम चेंज होता चला जाएगा। ये एक सपोर्ट है। तो वहीं इस बात पर भी ध्यान रखिएगा कि संतान पक्ष के साथ में वाद और विवाद बढ़ने वाले नहीं हों। हम अपने कामकाजी जीवन में निरंतर प्रगति करें, किंतु संतान पक्ष किस तरह से अपने कामकाज में या अपनी शिक्षा के अंदर बढ़ रही है, इसके बारे में भी ज्ञात होना आवश्यक है। द्वादश भाव, ये एक जो आधार द्वादश भाव के ऊपर देवगुरु बृहस्पति का रहेगा। देखिए कि अप्रैल से सितंबर, नवंबर और दिसंबर के महीने के भीतर जो यहाँ से द्वादश के ऊपर देवगुरु बृहस्पति देखने वाले होंगे, सारी ही प्रॉफिटेबल अप्रोच वहां से आपके लिए निकल कर आएगी। विदेश संबंधी कार्यों में खर्चे शुरुआत में ज्यादा बने रहेंगे, उसके बाद में कम होते चले जाएंगे। ये भी एक नियामक आधार आपके लिए है। तो वहीं कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में जो लंबे समय से आपको एक तरह से रिलीफ नहीं मिल पा रही थी, ये वर्ष वहां पर भी आपके लिए रिलीफ लेकर आएगा और कहीं ना कहीं समझौते आपको अर्थतंत्र में वृद्धि देने वाले रहेंगे। तो ये था कर्क राशि के जातकों के लिए वर्ष 2021 का वार्षिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।